हलो फैंड्स मैं प्राची आप सबको स्वागत कर्टियू मेरे चानल पे आज हम लोग बनाने जा रहें इंस्टंड रवा और सूजी का दोसा उसके साथ दो तरह की चट्नी उसके लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल ले लिया है उसमें हाप कप all-purpose floor या मैदा लिया है हाप सेमोलीना लिया है जो की सूजी है आपके पास अगर फाइन वाला नहीं है तो फिर आप उसको ग्राइंड कर लीजिए वान टेबल स्पून कॉन फ्लोर लिया है थोड़ा सा चॉप्ट किया गया कोरियंडर डालेंगे एंड तू टेबल स्पून कर्ड अड़ करेंगे नमक स फ़ाद अनुसार 1 टीजपून क्यूमिन सीड थोड़ा सा चॉप्ट किया गया ओनियन एंड पींच ओफ बेकिंग सोड़ा एड करेंगे एंड उसके उपर 1 टीजपून लिमन जूस आड़ करके उसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे फिर उसमें 1 कप पानी आड करेंगे एंड अधर 1 कप पानी आड करेंगे एंड उसको हापे नावर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे उसी बीच हम चटनी बनाना स्टार्ट करेंगे उसके लिए मैंने यहाँ पे तवा ले लिया है चैना डाल डाला है 1 फॉर्थ कप ग्रिटेर कोकोनेट डालेंगे फ्राइ कर लेने के बाद सारे मिक्सर को हम ग्रांडिंग बाउल में निकाल लेंगे फिर उसमें थोड़ा सा चॉप्ट किया गया अद्रक का टुकरा अड़ करेंगे एंड पानी आड़ करेंगे फिर उसको एक बाउल में निकाल लेंगे एंड उसमें थोड़ा सा नमक अड एड़ करेंगे and 1 tablespoon Imlika sauce एड़ करेंगे उसके बाद हम second वाला चटनी जो peanut का चटनी है वो बनाना स्टाट करेंगे उसके लिए मैंने यहां पे 1 tablespoon चना डाल लिया है and थोड़ा सा peanut लिया है हाप कप ऑफ ग्रेटेड कोकनट डाला है एंड वान टू टू ड्राइचिली आड करेंगे हाप टीप स्पून क्यूमिन सीड आड करेंगे एंड सॉल्ट एज पर टेस्ट आड करके उसको हम थोड़े टाइम के लिए फ्राइ करेंगे फिर सारे publish को थोड़ा सथंडा कर लेने के बाद हम इसको ग्राइंड बाउल में निकाल लेंगे एंड उसमें चोटा सा अद्रक तुकडा डालेंगे एंड थोड़ा सा रॉवाल टूच बालेंगे एंड फोड़ा सा रौ वाल इमली पल डालेंगे एंड उसको चटनी में डालके अच्छे से मिक्स कर लीजे हमारा बन गया अभी हमें गर्मा गरम दोसा बनाना है उसके लिए मैंने यहां पे तवा ले लिया है तवा का हीट आप चेक कर लीजे बहुत जादा गरम नहीं होना चाहिए अगर बहुत जादा गरम हो गया है तो फिर उसमें थोड़ा सा पानी चिरख दीजे इस तरह से उसका वह धीर धीर थंडा होने लगेगा फिर उसमें हमारा जो बेटर हम प्रिप्यार करके रखे थे उसको हम ऐसे फिला के डालेंगे फ्लेम हमारा मीडियम में ही रहेगा मीडियम में रखे उसको कुक करना है जब यह ड्राइ होने लगेगा उसके उपर हमें थोड़ा सा ओई अप्लाई करना है मैं सेकेंड वाला दोसा देखिए फिर से बना रही हूँ और एक ड्राइ हो गया अभी उसमें ओई लाड़ किये फ्लेम को हमारा बिल्कुल स्लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेगा फिर उसको दीरे-दीरे से साइड में से निकालिए क्योंकि यह बहुत ही इजी है और बहुत ही जल्दी बन जाता है तो फिर आप मॉनिंग में या फिर इवनिंग स्नाक्स के लिए आप इसको जटपट बनाके गर्मा गर्म सव कर सकते हैं विच चटनी के साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो फिल लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक्यू सो मच